आप लोगों को मिक्स जूस बनाने के लिए सिखाऊंगी यह है करेला टमाटर और कुकुम्बर का जूस तो आगे के भी मैं बताई हूं किस तरह से बनाना है और यह जूस बहुत ही हमारे हेल्थ के लिए यूजफूल होता है जिसको सूगर है बहुत जल्दी ठीक हो जाता है और मोटापा में भी कम करने का काम करता है और इसमें खीरा में तो मैं बताई हूं आगे तो चलिए फ्रेंड्स अब हम जूस बनाने के लिए शुरू करते हैं चलिए लेट इस्टार्ट फ्रेंड्स वेल्कम पैक टू मैं चैनल आज मैं आप लोगों को मिक्स जूस बनाने के लिए सिखाऊंगी जो कि सुगर और मोटापे लोगों को भी बहुत ही फायदेमांद होती है तो यह देखिए एक टमाटर ली हूं एक करेला ली हूं एक मैं कुकुमबर ली हूं जो कुकुमबर मे वीटामीन A, वीटामीन B1, वीटामीन B6 , और इसमें C, D, POTASIUM रहता है और ये टमाटर है जो डमाटर में वीटामीन C रहता है परचूर मातरा में और ये बहुती फैदेमंत होती है और यह कडेला का जूस मोठापय को कम करता है और जिसको पत्री रहता है इस्टोन तो उसको भी निकालने में सहायता करता है तो यह तीनों का मैं आज में जूस बनाने जा रहे हूं तो चलिए शुरू करते हैं आज मैं मिक्स जूस बनाने जा रहे हैं तो ये देखिए अभी हम इसके काट देंगे इधर से दोनों को और इसके अंदर में जो बीज रहता है तो ये बीज जो है ये बीज इसको पहले हम इस तरह से निकाल देंगे देखिए तो अभी हम इसको बीज निकाल दिये हैं और इससे हम बारिक काट लेंगे ये खीरा है खीरा को भी हम इस तरह से बारिक काट लेंगे अब इसे हम अच्छी तरह से ग्रेंड कर लेंगे अब हमारा ग्रेंड हो गया है तो इसे हम च्छना में च्छान लेते हैं तो ये देखिए फ्रेंड्स अभी हमारा मिक्स जूस बनके तयार हो गया है तो जैसा कि मैं पहले के वीडियो में बताई हूँ जो ये बचे हुए पदार्त का क्या करेंगे तो फेकना नहीं है तो इसके आप सबजी बना लीजिए इसमें जो है मैं पहले के वीडियो में बताई हूँ जो किस तरह से सबजी बनाना है उसमें मैं करेला का बनाई हूँ, यह मिक्स है, तो मिक्स है तो और भी बेस्ट सबजी बनेगा, इसमें एक प्याज का पेस्ट डाल दीजे, और सारा चीज उसमें बताया गया है वीडियो में, तो यह देखिए हमारा मिक्स जूस बनके तयार हो गया है, तो यह जूस बहुत साइदे मंद होती है, मोटा पा को भी कम करती है, और स्टोन जो रहता है, जिसको स्टोन को भी निकालने में, और गलाने में काम करती है, तो अगर आपको मिक्स जूस खारेशिपी पसंद आया, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और सेयर करें अगर आपको ज्यादा प तो बेल आइकन को भी बजाना ना बोलिए अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यूँ है तो सब्सक्राइब कर लिजे लाइक कर लिजे और सेयर कर लिजे बेल आइकन को भी बजा लिजे थैंक यू फ्रेंट्स